जोत जग रही है भीदर जोत जग रही है आतम जोत जग रही है कितनी प्यारी कुल दुनिया की मा लग रही है जोत जग रही है जोत जली मंदिर में मसद दमेरू पच्छी राजिता जोत जली मंदिर में मसद दमेरू पच्छी राजिता प्रती की सिंबॉलिक भीदर का प्रती का आतमक सवरूप बाहर की और भीदर से बाहर की और उमड़ी आतम जोड़ी बाहर डिजाइन बनते चले गई बाहर प्रती को होते चले गई वो इशारे होते चले गई पारंतो हमने इशारों को ही पकड़ लिया हम वास्तविक सवरूप की और आख उठा करके न देख पाए सब भीदर था जो बाहर हमको परतीकों के रूप में मिला परतीक आतमक स्थितियां हैं बाहर वास्तविक्ता भीदर है वो सब इशारे हैं उस इश्वर की और जो हम सब के भीदर विराजबान हैं जो मंदिर गुर्द्वारा मस्चे चर्च हमारे पूजा पाठ के स्थान वो सब भीदर की और इशारा कर रहा हैं वो स्वयम कह रहे हैं हम डिजाइन हैं हम केवल मान्चित्र हैं हम केवल परतीक हैं हम केवल मात्र सिंबॉलिक हैं हम इशारा हैं ठीक भीदर कहा एक मात्र डिजाइन हैं आप इस डिजाइन में इसके अंत्रगत होकर की अपने वास्तविक भावन को ढूण लीजिएगा अपने सुर्ति द्वार को ढूण लीजिएगा अपने हिर्दे द्वार को ढूण लीजिएगा जहां वो स्वयम सदा विराजवान हैं बहुत संदर इशारा किया है जोति जली मंदिर में मस्जिद में रूप चिराल का चर्च में केंडल जोती हर घर सी उसका वास्ता चर्च में केंडल जोती हर घर सी उसका वास्ता इसलिए तो पुल धर्मों की मान लग रही है जोत जग रही है आतम जोत जग रही है पीदर जो जग रही है जोति जग रही है जो जग रही है, मा कुंडालनी जग रही है, बाहर भीदर जग रही है सुर्ती द्वार सहसरार जग रही है आहो, प्रभु के हाथों से बने हुए महांतिरत धर्मस्थल, यह ठाकुर द्वार है, जो प्रभु ने स्वयम बनाए, आई उसके भीतर चले, जो प्रभु के हाथों से बनकर की चलता फिरता ठाकुर द्वारा आया, इस धर्ती पर मानों के रूप में, उसका साकर रूप बनकर की आया, वास्त्विक मंदिर गुर्द्वारा मस्जी चर्च है यहा, इसमें उतरना बहुत सहज, बहुत सरल, बहुत साधारन है, बाहर के धर्म द्वारों पर जाना बहुत कठी नहीं, अपनी भीतर जाना, प्रभु के बनाय होए धर्म स्थल में जाना, आतम द्वार पर जाना, बहुत सहज, बहुत सरल, बहुत साधारन, कुछ करना नाई, केवल भीतर की और जागी जागी रहना, ये प्रभु के बनाय होए धर्म स्थल पर, हिंडू, सिक, मुसलमा, इसाई, जैन वर्द, पार्सी, यहूदी, सब जाती धर्म के लोगों को पुरा दिकारा है, इस धर्म स्थल पर उतरना, बराबर अधिकार है, क्योंकि ये प्रभु के हाथों से बनकर क्या आया है, चलता फिरता मानव रूपी ठाकुरद्वारा, मानव रूपी धर्म स्थल, जहां 24 घंटे बारो मास, स्वास प्रति स्वास में, सच्चितानंद का डेरा है, जहां वो स्वयम विराजमान है, जहा अपनी भीतर, अपनी हर्दे द्वार पर, अपनी थाटलेस्नेस की स्टेट में, वो बलिस, वो एग्जस्टेंस, वो नौलेज का सवरूप, वो सच्चितानं सवरूप, माइंड के पार, बियोन माइंड, निरंतर तुझे पुकारता है, ओ इंसान, तेरे ही भीतर बैठा है, बाहर ढूणते की जूर्त नहीं, अपनी भीतर थोड़ी सी जहाती मार लें, उसकी जलक मिल जाएगी, बाहर की दोनों पलके मुझती ही, आभीतर की और स्वयम देखने लगते हैं, ये देखना बहुत नैचुरल है, ये देखना वास्त्विक है, ये देखना एकमात धारमा है, अपनी को देखना, अपनी को ढूणना, अपनी को खोजना, अपनी को लब लेना, एकमात्र इनसानी धारमा है, ये ही धारना परिपक होती चली जाती है जब, तो इनसान धारमिकता के आलों में उतरता है, धारमिक बनना बहुत असान, धारमिकता होना बहुत कठिन, किन्टु वो कठिन भी सहज हो जाता है, जब हम अपनी भीदर की और, अपनी ही भीदर, खोई हुए अस्तित्तु को ढूणने लगते हैं, जो भी ढूणने निकला, जो भी चला भी तरकी रहा पर, वो सब भर पूरा हाथ लोटा, और जिसने बाहर की और खोजा उसको, खाली हाथ, जनम भर खाली हाथ रहा, खाली हाथ लोटा, जो जहां है उसको वही खोज लेना, उचित विज्डम है, उचित दिशा है, उचित प्रयास है, उचित प्यास है अपनी और थोड़ा जागे जागे रहना अपनी को देखने वाले होना खना अंधिरा है भीतर अंधिरा ही अंधिरा है सनाटा ही सनाटा है आप स्वयम देख लेना वीदर की गगन गुफा में अंधीरा ही अंधीरा इन अंधीरों को दूर करने की बजाए हमने इसको मल्टिप्लाई किया है हमने इसको बढ़ावा दिया है हमने स्वयम अंधीरों को पिरोया है जिन्होंने हमारी आतम जोद को ढांग रखा है हमारी प्रकाश्मान स्थिती को ढांग रखा है हमारी एनलाइटन स्थित को दबा रखा है हमारी आनंद की स्थिती को चुरा रखा है इन अंधेरों को लगाटार देखते ही अंधेरे पतले होने लगते हैं जो जो जागोगी अंधीरी बदलते चले जाएंगे प्रकाश में, ये विदा होते चले चाएंगे, ये रुपांत्रित होते चले चाएंगे, आप देखते रहना, केवल देखना, अपनी और जागे जागे देखना ही मेडिटीशन है, डारेक्ट्ली वाज करना, भीतर के अंधीरों में मन का खेल, मन का जादू, मन का मैजिक, चहो और फैलता चला जाता है, जैसे चोर को देखते ही चोर भागता है, ऐसे मन को देखते ही मन भागने लगता है, अंधीरों को देखते ही अंधीरे पतले होने लगते हैं, आप जैसे जैसे देखते चले आपको स्वयम दिखाई देगा भीटर का दल कैसा है, क्या है, कहा है, कितना है किस दिशा में और कैसी दशा में है तो हम स्वयम अनुभाव करना लगादार दीखती रहे न देखना हम सब का सभाव है देखना कोई टेकनीक नहीं, मैथर नहीं हम सब के पास थर्ड आई है हम सब के पास भीजर देखने की कला है हम सब के पास अपने को देखने की आँख है डारेक्ट देखना सीधा सीधा देखना तुम ही हो देखने वाले तुम स्वयम शिवनेत्र हो तुम स्वयाम थर्ड आई हो तुम स्वयाम डिवाइन आई हो इनर आई हो थोड़ा जागे जागे सहज में बहुत सलता पूर्वग मुझित भाव में मौन पूर्वग दीखते रहना जो भी दिखाई दे रहा है उसी को दीखना अपने और से कोई कलपना नहीं करोगे कलपना करोगे तो कंसंट्रेशन हो जाएगी वो मेडिटेशन नहीं रहेगी एक मात देखना simply watch, be watchful watch your mind, watch your thoughts simply look बार बार देखते रहना देखनी की प्रक्रिया बहाल रखना देखने का प्रोसेस जारी रखना केवल देखना पल-पल देखना तूटता है तुम हर पल निर्मित करते चली जाना अपने आपको अवस्र देना दीखने का अपने भीतर की अंधिरों को भीतर के सनाटों को तमाम प्रकार की अज्यानता के परदों को नेगिटिविटीज के परदों को देखते चले जाना आप सोयम देखना, अपनी और जागना भीदर की और जागे जागे देखोगी तो बाहर का जगे आप तक जो भी किया सर्व डस्ट सब धूल बनकर की खड़ा होगा तिरे सामने जो तुने आज तक किया वो सर्व तिरे सामने खड़ा हो जाएगा आप कोगे की भीदर भी वही है जो बाहर है भेड का है, भेड इतना हैं कि जो भीदर है उसे हमने अपने आप को, अपने आप से देखना है उसमें तनिक मात्र भी दखल नहीं देना बाहर की देखने में तुम दखल दोगे बीतर की देखने में तुम दखल नहीं दोगे तुम एक निस्पक्ष उर्जा होकर की एक नियूट्रल आनरजी होकर की एक निर्पेक उर्जा होकर की देखोगे जिस देखने में वो सब धूल, सारी डस्ट अपने आप विदा होती चली जाती है ये layers by layers भीतर पड़ी नहीं रह सकेगी इसे जाना होगा, इसे विदा होना होगा, इसे रुपांत्रित होना होगा नहीं तो ये भीतर धेरो धेर बाइट करकी एक दिन मनो रोग, हिर्दे रोग का शिकार बना देती है हमको ये तमाम मनो रोग, हिर्दे रोग, भीतर की stress, tension, past और future की दुनिया की कारण है भीतर बहुत संघर्ष है, भीतर बहुत भीड़ा है, भीतर बहुत ट्राफिक है आप दिली की ट्राफिक, दिली के बजारों की भीड, दिली की सडकों की ट्राफिक देख करके घबराना नहीं ये कुछ भी नहीं है तेरे भीतर की राहा पर जो ट्राफिक है विचारों, विकारों, विकल्पों, वृत्तियों की भीतर माइड के तलकी उपर जो संगर्ष चल रहा जो बाजारी चल रही है उसके सामने दिल्ली की बाजारी दिल्ली की भेड़ दिल्ली की ट्राफिक तनी कुमात्र भी कोई अस्तित्तों नहीं रख़़़ी बहुत जबर्दास्त है भीदर आप अपने को देखोगे हैरान रह जाओगी बहुत आश्चरी चकित होगी बीदर कितनी भीड़ है विचारों की कितनी ट्राफिक है विचारों विकारों की कितना अंधीरा है कितना विचारों का आवाजाई विचारों की चहल पहल यह सब ट्राफिक बीदर की ऐसा जाम लगा करके बैठती है कि आप घंटों घंटों तक उसको बाहाल नहीं कर सकते परन्तों हमरा धर्म है केवल देखना दखल नहीं देना मन की गतिविधियाओं को माइंड की एक्टिविटी को जागे जागे देखते रहना केवल देखना कर सकते ये देखने देख़ वहीं मैं लगाज।ब देखने । 侍ाल कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो pow router मन में चले जाना और पार वीचारो मेंująकि धुजाना बार बार भूत वविष्में चले जाना मायेन के साथ फेर फेर आइदेन्टिकेशन हो जाना पणा-पणा तदातमी हो जाना पुणा-पणा आइदेन्टिकेशन हो जाना आदत वश्यो रहा है ऐसा होता ही आ रहा है हम स्वया माइंड ही हो गए आइडेंटिफिकेशन तो क्या है हम माइंड ही हो गए हम के अवाल मन होकर की जी रहा है हम के अवाल माइंड होकर की जी रहा है हम के अवाल माइंड की पिछल लगो स्वया माइड हो गाए ये भूल समार लेना अपनी इग्नोरेंस को विदा करना बार बार जागना You are not a mind You are a seer of it You are a witness of it अपनी सभाविक स्थिति मेर है न अपनी true nature में रहना अपनी सभाव में रहना धार्मिक्ता है यहाँ रोहानियत की एक महान आध्यात्मिक्ता की एक महान जगमगाती हुई शिखा है जागे रहना स्वस्तपुरन, प्रेमपुरन, आनंदपुरन सुखपुरन हो जाओगी गर तुम अपनी निवास पर रहोगी सुर्तिद्वार तुमरा निवास थड़ आई शिवनेत्र तुमरा निवास है वर्तमान की पलों में रहना तीरा धार्मा है भूत भविश में आना जाना, रहना वर्तमान में परदेश में आना जाना, रहना सवदेश में एक मात्र सुक पुरन स्वस्त पुरन जीवन है यह के वल देखना और कुछ करना नहीं अपनी सुर्थी, अपनी होश, अपनी अविर्नेस, अपना जागा निरंतर बढ़ता चले, एक्स्पैंड होता चले पर सहज में जो जो हो रहा है उसी को देखना अपनी और सेतनिक मात्र भी कलपना नहीं करना माइड की कलपनाओं को देखते रहना तुम उसके साथ किसी परकार की भी आइडेंटिफिकेशन तदात्मयमत रखना आप हटते चले आना मन के खेल से, विचारों के खेल से दमढ़ते चले आना बहुत क्लियर दिखाई देगा आपको भीतर विचारों का खेल, मन का खेल भीतर के अंधिरों में माइड का मैजिक बदलता हुआ हर पल बदलता हुआ, हर क्षण बदलता हुआ रूप, माइड का तुम स्वायम देखते रहे ना देखने मात्र से जो जो अननैसेसरी है, जो जो यूजलेस है वो सब विदा होता चला जाता है सब व्यर्थ के विचार, व्यर्थ की सोच, जो हमारी विल पावर को कमजूर करता है जो हमारी clarity को दबा लेता है, जो हमारी wisdom को चुरा लेता है वो सब अपने आप विदा होते चले जाते हैं और उनसे बची हुई energy उर्जा आपके भीतर को enlighten करती चली जाती है वो thoughtlessness की state आपको आनन्दित करती है आपको सुख पुरन स्वस्थ पुरन बनाती चली जाती है जागी रहना लगता देखते रहना द्रस्टा अकरता होकर की भीतर की गती को देखते रहना जागी है कर दो कर दो कर दो कर दो कि देखनी में कोई दबाव ना पड़े बहुत सहच सभाविक रूप से देखना आप देखी राय हो आप अपनी और कहीं भी माइंड के प्रती प्रयास नहीं करना है कच्छु करना नहीं जैसे ही तुम कुछ करने लगते हो तो टेंशन प्रैशर दबाव एकदम शुरू हो जाता है भीतर की रहा पर भीतर की यात्रा पर जीवन यात्रा पर कुछ करना नहीं केवल जो हम भूल गए हैं उसको पुना याद करना है हम जो अपने को भूले हैं उसको पुना समर्थी में अपनी रिमेंबरेंस में ला रहा है उसकी याद पुना उठाना है मैं हूँ देखने वाला द्रस्टा साक्षी अकरता हूँ I am a non-doer, I am a simply seer, I am a neutral energy, simply watching the mind's doings, mind is a doer, its doings I am watching directly इतनी सी याद, इतनी सी रिमेंबरेंस, इतनी सी रिमेंबरेंस आपको mind से थोड़ा distance, थोड़ी दूरी परदान करती चली जाती है जहां तुम स्वायम, जागे जागे मन की माया को देख सकते हो मन ही माया, रोपाया पैसा प्रोपर्टी जाइदाद माया नहीं है माया है तेरा माइंट, मन ही माया इसकी मायावी स्थितियों को, इसके बदलते होई देवर को बदलते होई तमाम चाल ढाल देखते चली जाना कभी पास तुमें, कभी फ्यूचर में, अधिकतर पास तुमें जो जो विचार खड़ा करता चला जाता है जो जो विचारों की लड़ियां, विचारों की लेर्स तेरी समक्ष खड़ी करता चला जाता है आप उसको देखते रहना विचार दशा है तो देखते रहना भाव दशा है तो डूपते चली जाना प्रभु प्रेम प्रभु प्यास की उमरती हुई सरिता में तुम बैठते चली जाना तुम छलकते सागर में गहरी डूपकी लगाना प्रभुप्रेम प्रभुप्यास की दिवान की महें अपने को मिलने की, अपने को देखने की, अपने से जुगरबंदी कर लेने की ये प्यास एक दिन प्रमात्मा बन जा दिये कि अधने कीम की चेशा और में प्रभुण yr. कर दो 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 कर हुआ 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 है भीकर की और वाच्पॉलनेस रखना है यह वाच्पॉलनेस तुझे बाइंट फॉलनेस देगी तुझे एक आगर चित्ता देगी बाहर की जिन्दकी में और भीतर की प्यास देगी सुक्षान्टी आनद मस्ती परदान करेगी बहुत अनर्जी परदान करेगी यह विल हाव लॉट पीस, प्लासिट, रिलाक्शेशन अटोमेटिकली इट्स योर ट्रू नेचर, इट इस इन योर ट्रू नेचर गर आप अवेकन्ट स्टेट में हैं तो यह सब क्वालिटीज तेरे हाथ में होगी कहीं से भी उधारी नहीं मागनी पड़ेगी बोरो नहीं करनी पड़ेगी तो स्वयम भंडा रहे, स्वयम स्रोत है तु अपनी अनर्जी का उर्चय का तो स्वयम लहलाहाता आनंत आनंत गैस स्टेशन है गर तु थोड़ा अपनी और जागी जागी रहेगा तो अवश्य में बाहर की दुनिया में तु पूरी तरह सफल होगा मन को कहीं लगाना नहीं यह लगता नहीं, आज तक किसी का लगा नहीं कहीं भी लगाने की कोशिस कर लेना लगेगा नहीं और जो लग जाता है वो माइड ही नहीं मन लगता नहीं, इसका सभाव है यह सदा विखराव में है, भटकाव में है, बाहर की दुनिया में कब लगता है माराज? यह कब रास्ता छोड़ता है? जब यह माइड no mind की स्टेट में आता है जब तू इससे हटता है तू अपनी सारी की सारी उर्जा को परकाश को पावर को अपनी एनर्जी को आपिस लोटा लेटा है उस समय ये माइड तेरे अंत्रगत चला जाता है ये स्वता ही तेरे प्रती समर्पित होता चला जाता है ये तेरे बिना एक पल जी नहीं सकता ये तेरे प्रकाश पुझ में तेरी अनर्जी में तेरी उर्जा में तेरी पावर में तेरे प्रकाश में सारा खेल खेलता है तो सूर्य की तरह जगमगाता हुआ अस्तित्तो है ते तेरी ही प्रकाश को misuse करता है, यह तेरी अंत्रगत हो जाता है, तेरी और समर्पित हो जाता है, जब तू इससे हटकर कि अपनी existence में, अपनी अस्तित्तु में लोटता है, अपनी सभाव में लोटता है, तो मन अपनी आप को तेरी हवाले कर देता है, उस वक्त तु एनलाइटन होता है उस वक्त तु भीतर बाहर प्रकाश्मान होता है उस वक्त तु अपनी जिन्दगी का मालिक होता है यह प्रासेस तुछको पूरन त्यां उसी दिशा की और एक दिन फलित कर देगा केवल देखना देखने को कठिन मत समझना जैसे बाहर सहजपुर्वक देखते हो ऐसे भीतर देखना जैसे बाहर सड़क के किनारे पर खड़े खड़े ट्राफिक को देखते हो चलती हुई ठीक उसी तरह विचारों की ट्राफिक को भीतर की राह पर खड़े खड़े देखना क वल नुट्रल होकर कि दीखना तो जो जो भी गयर जरूरी होगा, वो सब विदा होता चला जाएगा, जो तेरी tension, stress, depression का करन बना है जो तेरी सारी negativity का करन बना है वो सब कचरा विदा होता चला जाएगा और तु स्वायम में स्वास्त आनन्दित प्रेम्मेहोता चलजाएगा झाल आंकार आंकार आमीं Amen Meditation is real challenge to stress. It is a tonic for good health. It is an active for a happy, healthy, wealthy life. मेडिटेशन तुझे मैस्टर बना दी है, मेडिटेशन तुझको अपनी और जगा दी है, मेडिटेशन तुझको कारण, दुख का कारण, तेरे हाथ थमा देती है, और उसका इलाज भी देती है अचोड के सभी साहारे, अचोड के सभी साहारे, शरण गुरु देव की आजारी तेरा बिगडा जनम सावारे, तेरा भट का जीवन संभाले, शरण गुरु देव की आजारे, अचोड के सभी साहारे अचोड के सभी साहारे, मन के साहारे, जिनोंने आज तक तुझे धोखाई दोखा दिया इन मन के सहारों में नहीं उल्जना, मन के लोभलालच में नहीं, मन के सहारों पर नहीं रहना अपनी आतम निर्भरता को जितना शीघर हो सके उतना शीघर उभार लेना ये निर्भरता तुझको निर्भार अवस्था में हर कदम के उपर आनन्द के मस्ती के दोर उतारती हुई तुझे हर कदम पर सफलता परदान करेगी ये जाग्रण, ये होश, ये सुर्टी द्वार तुझको संसार में बहुत काम आएगा तुम संसार रूपी कीचण में कमल की तरह खिलोगी तुम आपने सवभाव में जीओगी तुम प्रेम पुरण जीओगे, आनन्द पुरण जीओगे, सुख पुरण जीओगे साधारन दुनिया में कोई उपाय नहीं है, अपने जीओध को सुखी करने करी है ये सुखध जीओध अपने भीटर, अपनी ओर, जागे जागे मिलता है जो भी जागे हैं, उनके हाथ जीओध लगा है उनके हाथ सुख, शान्ति, आनद, मस्ति का आलम जगा है उनके हाथ ये परमसंपदा, परमधन लगा है उनके हाथ ये खजाना लगा है ये मास्टर चाबी उनके हाथ लगी है जो भीतर की और, बाहर की तरह भीतर भी जागे है जैसे बाहर जागे हैं, ऐसे हम भीतर भी जागे तो जीवन अपने आप में खिल उठेगा अपने आप तमाम qualities ड्वायल पहती चली जाती स्वयम तुम tension free, stress free, depression free, panic free होता चला जाता तो स्वयम अपने mind का master होता चला जाता अपने mind को देखना अपने विचारों को देखना उठती विधूल को देखना विचारों विकारों की अपने भीतर पड़ी सारी की सारी negativity को जब ध्यान का तीर लगता है तो तेरे सामने खड़ी हो जाती आप उसको जागे जागे देखना इस सब mind का कच्रा है mind का मलमेल है mind की धूल है आप जागे जागे देखना एक मात अपनी शर्णागती में होतना अपने आप की शर्णागती में अपने सुर्तिद्वार की शर्णागती में अपने सहसरार की शिक्रों की और शर्ण लेटी चले जाना तीरा जीवन जगमगा उठेगा ये चार दिन की जंदगी चार युगों के बराबर हो जाएगी मेडिटेशन में तेरे स्वास इतने स्टूर होते हैं कि तु जितना लंबा जीना चाहे जी सकता है और जितना स्वस्त होके जीना चाहें जितना भी तु तरो तासा होके जीना चाहें सब संभावना तेरी अंत्र मुखता में है कश्क ये संपदा जहां है तुने वहाँ खोजी होती तो आज जगत के अंदर तु इतना दुख दर्द ना पिरोता आज तु संसार में इतना दुख पूरन पश्चाताप से भरा हुआ एक्सपेक्टेशन के अंधेरों में डूबा हुआ दूसरों से सुख की भीग मांगता हुआ कभी न देखा जाता तो सदा अपने आप में आतम निर्भर होता आतम निर्भरता पैसे की निर्भरता नहीं है पैसा साधन है आतम निर्भरता को पाने के लिए पैसा बहुत बहु योगी है, स्विधा देती है, और स्विधा में साधना का दीव जराना बहुत सहज है, गर थोड़ी सी मारक दिशा हो, थोड़ी सी जीवन दिशा हो, गर थोड़ी तेरे भीतर प्यास हो, प्रायटी हो, अपने से मिलने की, अपने आप से मिलने की, हर एक negativity, positivity में बदरती चरी जाती है, जब तुम अपनी और जागते हो, तेरा बिगड़ा जीवन सावारी, तेरा भट का जीवन संभाली, शरण गुरुदेव की आजारी, और छोड़ के सभी साहारी, मन की, सहारे जो सरक्ते चरे जाते हैं, उन पे भरोसा करना, कदाचित भी, नादानी ना करना, वो सदा सरक जाते हैं, सब के सरके हैं, तेरे भी सरकते हैं, आप उसी अनुभव से सीख लेना, करोणा नी थी हैं, वो दयानी थी हैं, ते मन तेरे रहनुमाई, जीवन के रहते होंगे रे प्राणी, वो ही एक सहारी, अन्त समय में होंगे रे प्राणी, वो ही एक सहारी, अपने आप को तु समझारी, शरण गुरु देव की आजारी, तेरा बिगड़ा जनम सावारी, तेरा भड़ का जीवन सवारी, शरण गुरु देव की आजारी, अन्त IS, जरण वो ही एक समय मार्व चुरु अजारी, तेरा भड़ है,ि मुत्म की आजारी, अन्त समय में तु समय में एक सहार भड़ की आजारी बहुत गहरी चुट लगाई है डायो जनीज नाम के व्यक्तिना जो स्वयाम सत्य का खुजी है दिवाना मेडिटेशन के आलव में डूबा हुआ है डायो जनीज ने दुनिया के शिखर कहलाने वाले बुद्धी के शिखर तरक के शिखर लौजिक के शिखर कहलाने वाले अरिस्टोटल को अरस्तु को क्या तीर मारा है क्या तीर चुभोया है कि वो अनीक और रातों तक सो नहीं सका जिसके लॉजिक की अधार पर आज सारा वेस्टन कल्चर खड़ा है जिसमें हम कहते हैं इंडियन रंगते चले जा रहा है आरे ये कल्चर कोई नई थोड़ा है भारत की अपनी सिंधु घाटी की सभ्यता अपनी कल्चर अपनी सिवलाइजेशन है कोई नहीं रंगा जाता है भारत का हर बच्चा पूरंतिया जानता है थोड़ी देर जाता है लॉस्ट होता है वापिस लोटाता है वो स्वयाम जानता है स्वयाम एकदम भाप जाता है एकदम स्वयाम उसके भीतर तराजू है थर्मामीटर है वो एकदम समझता है वो एकदम सभलता है थोड़ी देर लौस्ट होता है, पुना लौट आता है, जानता है कि मन का खेल है, मन की एक मात, दुनिया है, मन के अट्रैक्शन, ग्रामर, माइंड के, तमाम चोंचले हैं, अधिक दिर तक रहते नहीं, बहुत शीघर ठका देता हैं, बहुत शीघर विज्डम दे देता हैं, कोई लौस्ट कुछू भी यहाँ पर विदेशी नहीं है, कचू भी यहाँ पर पराई नहीं है, कचू भी यहाँ पर फॉर्नर्ज नहीं है, विदेशी नहीं है, कोई किसी प्रकार का भी रहन सहन, भारत की धर्ति परपन पे बिना नहीं, उठा संसार की किसी भी कोने में, वो सब हमारी अ एक मात, दे नहा लागे सी, कभी इसी धर्ती की उपर पनपा है सब, आप सिंदु घाटी की सफ्यता को खोल करके देखीगा, कितनी ये ड्वांस, सिवलाइजेशन है वाहा, कितनी ये ड्वांस, लॉजिक, तरक के उपराधारे, क्या भारत में लॉजिक नहीं था, तरक नहीं था, क्या भारत में डिसकुशन नहीं थी, भारत में समवाद नहीं था, वाद विवाद नहीं था, क्या, जब तक रहा तब तक इनसान बहुत क्लियर, बहुत क्लीन, बहुत आवर रेडी, बहुत फ्रेश रहा जब इस संस्कृति में रोहानियत के आलम में अध्यात्मिक्ता के आलम में धर्म के क्सित्र में डिसकशन ही नहीं रही, बाचिती ही नहीं रही, सानिध्य ही नहीं रहा, समवाद ही नहीं उड़ता, वाद विवाद उड़ता समवादी नहीं रहा बाचिती नहीं बस मथ्था ठेक देती है चल दाता जो हो नहीं सकता उसके आगे मथ्था ठेक देता तू जान तेरा काम तू ही कर ले हम तो धन्य धन्य कहेंगे आप बस मथ्था ठेक दे अरे थोड़ा सा देख अगर आपने जीवन को सुखी बनाने के लिए तू अमेरिका तक घुमता है तो विदेशों में जाता है वो सुख अमेरिका योरप में जाने के पश्चाद भी नहीं मिलता है वो कहीं भी चला जान जाना वो जुरूरी है सारे विशों में भारत की पता का फैलानी चाहिए भारत की संस्कृती नहीं हारेक इनसान को शान्ति आन दमस्ति बेप्रवाही का आनम दिया है वो अलग बात है कि आज भारत में रहने वाले स्वयम वंचित है उस माखन से स्वयम वंचित है आपने सुक शांति आना नमस्ति से स्वयम नार किये जीवन जी रहा है स्वयम इगो आहम हंकार के अंधेरों में डूबे डूबे एक दूसरे के प्रती इसा द्विस की अगनियां जलाते हुए जी रहा है कितनी लग पुलिंग है भारत में ओ अलग बत है कि भारत भूमी में सारी संपदाइं होते हुए भी उससे वंचित है मारक दर्सन की कमी, दिशा निर्देशन की कमी आज भारत के लोग स्वयम सुक्षान्ती के लिए कितनी गरीबी मैसूस करता है सुक्षान्ती आनद मस्ती स्वास्त के लिए न जाने क्या क्या परियास करते हैं यतन करते हैं कि तु बाहर बाहर ढूंडता है उनके पास इतनी सी दिशा नहीं कि वो बाहर मिलता नहीं होना है अरे धर्म यात्राओं पर जाना हो तो तुम्हें कितनी तैयारी करनी बढ़ती है कितना साधन जुटाना पड़ता है बाहर की यात्राएं कितना करना पड़ता है खिंत जीवन यात्रा पर अपने भीटर की यात्रा पर उतरने के लिए तुम्हें क्या करना पड़ता है महरग कठी नहीं, तनिक मात्र नहीं, बाहर की यात्राएं कठी नहीं अपने जीवन यात्रा, भीतर की यात्रा जैसा सहज यात्रा का सवरूप दूसरा कोई नहीं बढ़े बढ़े भीतर की और अपनी थर्ड आई से कुनेक्टिड हो जाना बैटे बैटे भीतर की और जागे जागे देखते रहाना बैटे बैटे योहीं भीतर की और मुड़ जाना टर्न कर जाना और जागे जागे भीतर की तमाम नेगेटिविटिस को भीतर के अंधेरों को मन माया को मन के तमाम खेल को देखने वाले हो जाना क्या अग कठी नहीं या यह तो हमारा सुभाव है हम प्रभु के हाथों से बना हो है चलते फिर ते मंदि गुर्दवारे ठाकुर्दवारे मस्चीद चर्च में क्यों ना प्रविस करें हम वहां जहां वो बैठा है वहां क्यों ना चलें आहां कौन द्वसाएगा कौन वो दिशा देगा जो स्वयम जागा हुआ होगा जो स्वयम स्वस्थ होगा स्वयम आनंदित होगा स्वयम सीधा सर्ल होगा बारा बर्स का बालक आठ कुबड़ों वाला अस्तावकर राजा जन्यक की धरमसभा में पहुंचते हैं वो धरमसभा उसकी आखरी थी सैकड़ों धरमसभाएं कियां सैकड़ों कियां कचुहात नहीं लगा आखिर वो पहुंचा जब प्राणों में प्यास मेडिटेशन की कंसंट्रेशन से मेडिटेशन की और बढ़ी तो वो पहुंच गया बारा बर्स का छोरा आठ कुबड़ों वाला जिसको देख करके सभास पढ़ें सबके पास चबड़े की आँख है भीतर की आँख नाइए हैं उस धरमसभाव हैं सभास पढ़ता हैं और क् भीतर के अंधे बाइठे हैं ये तुझे क्या भीतर की शिखा देगे ये तुझे क्या जगमगाएंगे जिनकी आँख बाहर वरक करती है भीतर तो हाई नहीं और एक बात बता दें जैने कहां भरी सभाव में मैं डेकलेर करता हूं अस्तावक्र ने कहां मेरे जैसा आठकुबड़ों वाला कह रहा हूं मेरे जैसा सीधा सरल सहज स्वस्त व्यक्ती दूसरा तुवहारी धर्ती पर नहीं है क्या गजब कह डाला सब सनाटा छा गया चारों तरब सब सुनसान हो गया सब आख नीचे करके बैठ गया है और उसने पिला दिया जाम छलका दिया पैमाना दर पैमाना ये क्या बताएंगे राज उल्फ जिनहें खुद आपना पता नहीं है जिनहें खुद आपना पता नहीं है वो उसका पता क्या बताएंगे मैं खुद अपनी तलाश मी हो जागरन हो सुर्ति की तलाश मी है राजा जैनक वो अपनी सभाव की एक मात रखोज में है किसी ने नहीं दिया कितना साधन है उसके पार सारे भारत का राजा है शिखर है क्या कमी है उसको बाहर किन्तो वो तो मिलता नहीं न मैटिरिल से वो इतने बड़े बड़े शिखरों से नहीं मिलता वो पदारत से पैसे से नहीं मिलता वो प्यास से मिलता है प्यास जब प्राणों में मचली की तरह तडपती है तो वो प्यारा उतरता है बहुत खर्च करकर की उसने धर्म सभाएं की किन्ट एक नहीं मिला जो उसकी प्यास को द्रिफ्ट कर लेता है जो उसको जीवन दिशा देता है सब किताबी लोग बैठा है सब किताबी लोग कठे हुआ है विद्वता के शिकर हैं किन्तु भीतर वईदपन नहीं ग्यान बहुत है भीतर का ध्यान नहीं अपना ध्यान नहीं अपना ग्यान नहीं दूसरों के अनुभव पिरोए हैं अपनी ब्रेन में अपनी बुद्धिय में बहुत बहुत खजाना बटोर लिया है बाहर से किन्त वो डाइजेस्ट नहीं हुआ भीतर डाइजेस्ट नहीं हुआ भीतर डाइजेशन में नहीं उत्रा भीतर कुरुपान्तित नहीं कर सका बाहर डिसकुशन में उत्र गया भीतर जागे बिना डिसकुस करता भीतर जाने बिना देखे बिना डिसकुस करता दुर्भा की है जीवन का बहुत कह सोब कहता है जनका मैं खुद अपनी तलाश में हूँ मेरा कोई और मुद्दा नहीं है मैं खुद अपनी तलाश में हूँ मैं खुद खुदा की तलाश मी हूँ मेरा कोई और मता नहीं है मेरा कोई और मता नहीं है अस्तावकर ने पूछा उसने आपनी पुकार उठा दिया रजनक ने वो गजब अपनी प्यास उठाया वो सुन्दर जवाब दिया बहुत सुन्दर दिशा दिया अस्तावक करने कहा जनक ये बात है हाँ तो सुन ये क्या बताएंगी राजि उल्पत वो क्या बताएंगी राजि उल्पत जे नहें खुद अपना बता नहीं है जे नहें खुद अपना बता नहीं है जिनहें खुदे अपना पता नहीं है वो क्या बताएंगी राजिल पर जिनहें खुदे अपना पता नहीं है जिनहें खुदे अपना पता नहीं है कर दो कर दो कर दो कर दो सभी विद्वानों के साथ पहले जनक भी हस पड़ा उसको देख करके जनक भी हसा किन्तु जब उसने फुकार उठाई उसके एक एक शब्द में अम्रित नेक्टर उतरता उसकी बाचीत में सारा आकाश उतरता एकदम जनक अपनी राजगती से उतर करके नीचे आता है वो ठहरा ठहरा हो जाता है उसकी वाइब्रेशन उसके औरा में वो ठहर ठहर के अपने आपको बार बार देखता है वो ठहरा ठहरा हो जाता है वो स्थिर होने रखता है उसके भीटर नुरो नुड प्यास की त्रिप्ती उतरने लगती है वो हैरान होता है कि क्या आकाश उतरा है मेरे द्वार पर जिसके मुझे को बरसों बरसों से इंतिजार थी मैं कितना मूरक मैं कितना मूर्ड मैं बाहर से देखता रहा मैंने इसको आपने वीटर से नहीं देखा मैंने इसको बाहर बाहर देखा मैंने इसको वीटर से न देखा न जान पाया क्या गजब की पुकार पुकार का जवाब देता है क्या गजब का जवाब क्या गजब का शिखर सौयम आकाश उतर करके आया अस्तावक्र क्या गजव कहिते हैं ललकार करके भरी सभावे कहिता है दुरिया भर की विद्वान वहाँ पे सब किताबी, सब बोकेश रटे रटाए तोते यो ही बातें सक्ति के बारे में जानते हैं कि तो सक्ति को नहीं जानते हैं प्रभू के बारे में जानते हैं, प्रभू को नहीं जानते हैं, प्यास के बारे में जानते हैं कि तुँ प्यास कभी चखा नहीं, प्यास नहीं है, केवल बुद्धी की खुजली है, धिर्दे उनके पास नहीं है, जहां उनके विराज माना है। उठकर के जानक ने अपना सर चुका दिया और दोनों आस्सों बहा करके कहता है अस्तावक नहीं है मुझी को सजदा करने का ध्यंग मुझे नहीं आता मैं आज तक किसी के द्वार पर जुका नहीं हूँ मैंने सर जुका मेरा मेरा सर ही नहीं जुका मैं क्या करके मेरी प्यास ही नहीं किसी के द्वार पर अपने आपको संदुष्ट कर पाई मैं क्या करूं आज पहली बार तू क्या उतरा मेरा रोम रोम जड़ा जड़ा अहलादित हुकते मेरे पोटेंशील को जगता हुआ तु या गजल का सितारा बन करकी आया अधों मेरी संभावन का दीफ जनाने आग rightly ask को प्रमात्मा बनाने आग्या बहुत बहुत कर verification तू आया, किस रूप में आया, वो अलग बात थै, तू कैसा है, तू किस करोणा का रूप बनकर की आया, मुझे तेरे रूप से कुछ लेना देना है, मुझे तेरे सवरूफ से लेना देना है जिसने मुझे को अपनी और ऐसा खेंचा है कि मैं मालो माल हो गया मैं तर्थ हो गया मैं आबाद हो गया आज मैं सभाग्य साली हुआ बहुत सल्ता पूर्वज सरजुकाकर की दोनों हाद जोड़ के कहते हैं शाओर सजदा शाओर सजदा नहीं है मुझे को तुम मेरे सजदों की लाज रखना तुम मेरे सजदों की लाज रखना ये सर तेरी आसता से पहले ये दिल तेरे द्वारे से पहले किसी के आगे चुता नहीं है वो क्या बताईंगे राज उल्फत जिन है खुद अपना पता नहीं है जिन है खुद अपना पता नहीं है जिन है खुद अपना पता नहीं है बाहर के शिखर तनिक मात्र भी हमें मन रोग हिरदे रोग नहीं दे सकते बाहर की आपाधापी बाहर की भाग दवड बाहर की तमाम उपलबदियों के शिखर तनिक मात्र भी ने बुरा नहीं काना तनिक मात्र भी इनकी निंदा नहीं काना माया नहीं है या माया तेरा मन है तेरा माइन है शिकर पे शिकर बनते चले जाएं और भारत की गरीबी दूर हो भारत को गरीब रखने वाला भारत की गरीबी का कारण तुम सोयम समझानते हो भारत दिन प्रति दिन प्रोग्रेसिव हो दिन प्रति दिन उन्नत हो दिन प्रति दिन शिखर बने, भारत का हर व्यक्ति सभाग के साली बने, भारत के संस्कृति का दिवाना, भारत मा की संतान होकर की, अपनी संस्कृति में आपने जीने के ढंग में जीने की कला में रहे, जीने का ढंग जीने की कला हमको आपनी संस्कृति से मिलती है, संस्कृत दी क्या है भीतर जागना सड्हिता कई हां बाहर जैसा रहना बाहर जैसा रहना चाहिए समाज में वैसा रहना वह सब्रूंत में सभ्यता है कर उन्हस्ट सिफिलाइजद रहना बहुत वंहीं ही अपना behavior बहुत अच्छा रखना कि तू कब रहेगा जब तू भीतर अपनी में स्वयाम अच्छा होगा तू स्वयाम भीतर से सुद्रा हुआ होगा तूरे भीतर पुरी improvement होगी तू बाहर well behaved होगा तू बाहर प्रेम में होगा आनद में होगा स्वस्त में होकर कि जब तू behavior में उत्रेगा तो तेरा behavior पूरी तरहा से जगमगाता हुआ सब को आनदित करेगा सब को सुप्रदान करेगा बड़े बड़े शिखर material के भारत में पनप्रे ही चाहिए हर कदम के उपर शिखर होने चाहिए ये शिखर भारत की गरीबी को दूर करेगा इंडिया इज रिचेस्ट कंट्री इन्हाबिटेड बाई पूर पीफल इन्हाबिटेड बाई पूर पीफल आश्यरिया है जिसका माइंड आज सारे वीशों में पहले नंबर पे है नंबर वन इंडियन माइंड इंडियन इंटलेक्ट उस भारत को सुधारने में तरिक मात्र भी देर नहीं लगेगी गर तुम सब हम सब मिल करके अपने आपको सुधार लाओं गर सल्फ इंप्रोव्मेंट में उतरें तो भारत आज सुरग और बैकवंट बनता है आज इगो इगो से जो टकरा करके हम सब को नार्किक बना रही है जैलिसीज का अंधेरा छाया है इर्शाद्विस की अगनी छाय है एक दूसरे को प्रतिलग पूलिंग है भारत को देश को समाज को संस्कृति को बाद में देखा जाता है पहले अपना स्वारत देखा जाता है यह अंधेरा नहीं कि कि आज tension, stress, depression से मरा जा रहा है, और कोठी बंगले में रहने वाला भी मनोरोगी हुआ जा रहा है, कितने भी शिखर बन जाएं, हमें मनोरोगी, हिर्दे रोगी नहीं होना है, हम स्वरनिव शिखर बनाएं, किन्तो हमें कोई मनोरोग, हिर्दे रोग चूना पाएं, अगर मनोर हिर्दे रोग हुआ, हमने शिखर भी तो बनाएं, जस्टीफाइड करने की जूट नहीं है, जस्टीफी एवल बनने की जूट नहीं है, जस्टीफाइड करने की जूट नहीं है, ये तो सही बताता है कि तुने बाहर बहुत शिखर बनाएं, कि तु भीतर का शिखर तेरा तेरा भीतर का शिकर गिर गाए, तेरी भीतर ना शांती ना सुख ना आनद ना मस्ती, तेरा भीतर मनो रोकी हिर्दे रोकी, तेरा भीतर भीतो स्वस्थ पूरन, प्रेम पूरन, आनंद पूरन, सुख पूरन होना चाहिए ना, तू तो स्वयम स्वस्थ पूरन होना चाहिए, बाहर के शिखरों में हम अपना आप भूल गए, अपना भीतर भूल गए, अपनी अंतरमुकता भूल गए, अपना स्रूत भूल गए हमने राट दिन उसको पीठ दिया जहां से उर्जा अनर्जी जहां से इतनी हिम्मत सहस जिस खजाने से हमें मिला उसको हमने पीठ दिया हमने के वर फॉर्मालिटी पूरी किया प्रमात्मा के प्रति अपनी आत्मा के प्रति हमने कभी उससे प्रेम नहीं किया यह प्रेम प्यार महबत का नगमा अगर भीतर भी गुझता तो बाहर की शिक्रों पर आज इंसान पूरा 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 सुख्य होके रहता है बाहर की तमाम प्रकृती की पावन पावन शिखाएं यह प्रकृती की पावन लीला कभी भी यह सदान शुक दाई है ते रफीध एंडनिं टिरफी एंवी ट्रफार्ण करस पान टरफी को अन्धेरों से आजये है एड फिरफटार का सनसार बाहर और की सारी हो से प्रकुली तेरे चरणों पर Cheese और से प्यार करती होई दिखाई डेंगी भारत भूमी पर बाहर भीतर दोनों और शिखर बने ये संस्कृती है संस्कृती है यहां बाहर भीतर दोनों और तेरे शिखर जगमगाएं तेरा भीतर तेरा बाहर दोनों और जगमगाएं जो भीतर जगमगाते हैं जो भीतर थोड़ा सा भी प्राइटी देते हैं प्यास दे अपने अधेरों को दूर करने की वो बाहर भी शिखरों को बनाने में पूरे सक्षम होता है बाहर की शिखरों को भी लहलाहाने में सक्षम होता है पाले भीतर का शिखर गर नहीं निर्मित हुआ बाद में पता चला बाद में सिक्सा मिली बाद में मारगदरस्र मिला बाद में जीवन दिशा मिली, जब भी मिली, आप उसको priority देना, प्रात्विक्ता देना बाहर की सिक्रों के साथ साथ वीतर का शिखर भी निर्मित होता जाए, सुर्ती का शिखर भी निर्मित होता जाए, दोनो और सुर्ती, दोनो और, जागा, दोनो और होश, दोनो और, तीरा जागर भारत की जो बाहर भीतर दोनों और जगमगाती एक ही समय में बाहर भीतर दोनों और हाथ कारवल, मन यारवल, हाथ में काम, मन में राम, क्या गजब की जंदगी, क्या गजब का सिंथेसिस, क्या गजब का समनवित रूप, क्या गजब की संस्कृति है यहाँ, हजर बरसों से लाहला आती है इस धर्ती पर जीने का धंग है जीने की कला है जो पैसों से नहीं मिलती ट्रेनिंग से नहीं मिलती यह पैसा अदा करने से नहीं मिलती जो grace है प्रमात्मा की वो बेची नहीं जाती बाटी जाती केवल vibration का subject है किताबी नहीं जुड़ना अगर बाहर की डिग्रिया चाहिए तो किसी किताबों में उल्जना और अगर भीतर की डिग्री ओफ manifestation डिग्री ओफ realization चाहिए तो आप भीतर की पढ़ाई भीतर की किताब पढ़ना अपने mind की पुस्तक पढ़ना उसे देखना उसे समझना उसे पढ़ना ये पढ़ाई ये inner technology ये भीतर की information technology स्वयम वरक करती है और इसके अंत्रगात सबको पूरा पूरा अधिकार है उतरने का बराबर अधिकार है सबको बराबर अधिकार है वहां कोई किसी प्रकार की भी कोई प्रॉबलम ही नहीं कि सबको वहां पर प्रवेश मिलता है बराबर सबकी भीतर सबको अपने आपने भीतर सबकी लिए वि स्वयम तुझको जग्वगाती चली जादी एक मात प्रवेश की और प्रायर्टी रखना बीतर की और प्रात्मिक्ता रखना धन्य धन्य वजाओ देश्वर के सभी साहारी शरण गुरुदेव की आजारी तीरा भट का जनम सावारी तीरा बिगडा जनम सावारी शरण गुरुदेव की आजारी अपनी बुद्धी पे अपनी शार्पनेस पे नाज करने की जूत नहीं है ये संपदा मिलती ही जागे पुर्सों के द्वार पर है जिसके लिए बोध महावीर जैसे राजकुमार वर्तमान जैसे सिधार्द जैसे राजकुमार निकल पड़े उसकी खोज में जिन्होंने पाया, जिन्होंने अनुभूत किया, जिन्होंने उस शिखर को जाना उनकी खोज में निकल पड़े, कितनी प्यास लगन उतकंठा के शिखर हैं वहाँ, महलों में रहकर के भी ऐसे रहते जैसे वो रहे ने रहे, एक डड़ बाडी क कोई लगाव नहीं कोई अट्याश्मेंट नहीं ईकम धुन है प्यास है अपनी को जाननी की अपनी को देखनी की अपनी को आपको जाननी की इस स्वाल के जवाब को ढूणने की एक मात लौ लगी है लगन लगी है इस जन्म के रहते रहते जीवन को उपलफ्द कर ले ना एक प्यास उठी है उनके भीड है चलें कितने बड़े शिखर हैं बुद्धी मता के कि इन तो किसके शर्ण में गाए किसको खोजनें गाए जिसके भीतर ये संपदा जाग उठी जिसके भीतर ये सितारा जगमगा उठा जिसके भीतर ये नूरी नूर आकाश उतराया जिसने जाना अपने आपको उसकी खोज तलास में गए ना कि प्रमात्मा की खोज तलास में जंगल गए कोई न आई गाया जंगल में केवल आपने प्रेम को लेकर कि किसी ऐसे द्वार पर जहां उनकी प्यास और प्रेम ट्रफ तवाई उसकी खोज और तलास में गई इस अर्थात एक मात्र जागे पुर्ष की सर्ण में जगई जूड़ने गई खोजने गई उनकी सर्ण में रह करके अपनी जीवन के सच्चित आनंद को अपने जीवन की एक मात्र सीक्रेट को पानी गई अपनी जीवन की सत्ता को उपलवद करने गई बहुत गहरा तीर मारा डायोजनीज ने उस लॉजिशियन को उस तारकिक दुनिया के माने हुए तारकिक व्यक्ति को तरक के शिखर को अरिस्टोटर को अरिस्टोटर ने भीतर बहुत खोजा बहुत खोजा कहीं ने मिला माइड के सिवा उसे कुछ अभे नहीं मिला माइड ही माइड का दर्शन किया और वो तीर जो चुभा उसने जीने नहीं दिया सोने नहीं दिया आखिर शिकंद्र को कहता है भारत को जीतने जा रहा है दुनिया भर का लॉजीशियन तारकिक बुद्धी उमता का शिखड बुद्धी का शिखड आज चोटी चोटी बुद्धियां चोटी चोटी थिंकिंग चोटी चोटी शुद्र थिंकिंग बड़ा हंकार करती है अभिमान करती है हाँ खुद को पालेंगे क्या है हम स्वयम जानता है सब हम स्वयम ढूंड लेंगे खुज लेंगे हमें किसी की जरूरत नहीं है अपने आप तो तो काईदा नहीं पड़ सका अपने आप तो एक नर्सरी का काईदा नहीं पड़ सका नर्सरी नहीं पास कर सका तो जीवन की किताब की बात करता जो जनक के हाथ नहीं लगा जो बुद मावीर के हाथ ने लगा तब तक जब तक उन्होंने कदव नहीं उठाया बहुत सुन्दर लॉजिक के शिखर को ऐसी आग लगी ऐसा तीर चुभा अरिस्टोटल को शिकंदर के गुरू को कि रात दिन उसका बेचैन हो उठा कि मुझे ब्योंड माइंड जाना है माइंड को जहां से प्रकास मिल रहा है मैंने उस रोत में जाना है मैंने उस सोर्स को उस सोर्स को ढूड़ना है मैंने उसको उपलफद करना है जहां से माइंड भी पूरी ताकत, पूरी शक्ती, पूरी एनर्जी ले रहा है, उस सरोथ तक पहुँचना है, किन्तु मैं पहुँच नहीं पा रहा, मैं देख रहा हूँ कि मैं माइंड की beyond नहीं जा पा रहा, माइंड ने मुझे पूरी तरह इतना गहरा पकड़ा है, इतना गहरा पकड़ा है, कि मैं इससे छुटकारा नहीं पा सकता, जब तक कोई छुटकारा दिलाने वाला ना हो, डायोजनीज की तरास की गई, डायोजनीज ने खुद कहा, मैं तो स्वयम ढूंड रहा हूँ, मैं अभी नहीं पहुँचा, मैं त तुर्टीर मारा तो स्वमूद्र को चम्म से मापना चाहता है जम्मस से मापना चाहता है आथा शुद्र बुध्धी से लिमिटेड बुध्धी को जान्ना चाहता है तो मेडिटीशन खुंडता है तो मेडिटीशन से कितना वंचित जी रहा है तो माइड का गुलाम होकर के माइड के आखरी शिकर पर तरक के आखरी शिकर पर खड़ा होकर के भी दुनिया का माना हुआ मोस्ट पापुलर तो मेरा जनम बहुत गुजर गया तेरा ना गुजर जाए तो लॉजीशन ठहरा दुनिया भर का मालिक लॉजीक का तरक का माथमेटिक्स का यूजीशन यू यू नगी बिग ग्रेट यू नो टॉटल इसलिए तो संतुस्त नहीं त्रप्त नहीं अरिस टॉटल तेरे पास आधन है सुविधाय हैं कहीं खोज ले जाकर के कहां मिलेगा इंडिया में मिलेगा भारत में द्रवेश मिलेगा जब तक तेरे हाथ लगे ना तब तक तु बियोंड माइड नहीं हो सकता बियोंड लॉजिक नहीं हो सकता और अरिस्टोटल जैसे तार्किक बुद्धी मान तरक्षीर व्यक्ति को भी कोई ना कोई मारग दर्सन चाहे है कोई ना कोई द्रवेश चाहे है कोई ना कोई जागा पुरिश चाहे है जो उसको माइड के पार ले जाए जो उसकी प्यास को त्रिप्त कर दे अफसोस कि उसको तो मिल करके भी नहीं मिल पाया, भारत में चारों युगों में मिलता है, कि वो लप्यास उसका पात्र है, प्रायर्टी अपने भीतर की, जो तुझे टुटैलिटी में खड़ा करती है, वो प्यास, वो प्रायर्टी, अपनी को जानने की, अपनी को पैचानने की, अपनी मन माया से सवतंत्र होकर के जीने की, अपने मन के प्रति जागने की, ये रसायन, ये सुपर साइंस, एक मात्र, भारत की संस्कृति है जो हर प्यासे दिवाने के हाथ लगती है जो केवल प्रायर्टी रखते है इस स्यूडो मैस्टर के हाथ नहीं लगना लगना है तो रियल मैस्टर के हाथ लगना इस जूटे जूटे मन रूपी मालिक के हाथ नहीं लगना mind is a pseudo master पट यू आरे रियल मैस्टर अपनी मैस्टर्शिप जगा शूर वीर बहादर हो करके मन के ब्रती जाग और अपने सारे दुखों को दूर करके सुक पुरन जी प्रेम पुरन जी आनंद पुरन जी स्वस्त पुरन जी तीरा धर्म है यहां मानो चोला प्राफ्त करके human life को गेन करके गर तु दुख पुरन जीएगा तु मनों रोगी हिर्दे रोगी होके जीएगा तो तुने कलंक लगाया है प्रभु की कृति पर कलंक लगाया है जो हजारों हाथों से बना करके भेजा अपने आपको उसके भीतर बिठाया तुने उसकी तरब आँख उठा करक करके बाहर ही बाहर ध्यान सुनांठी आपके चित्रां को बहा करके इक दिन समसान पहुंच आ Après कि तुने वीतर बैठे समता के भाव को सम्भाव जो तीरी इंतजार करता है तीरी परतिक्सा करता है तुन्हें उस तुम आँख उठारे करके भी नहीं देखा एक बार उस और थोड़ा सांग उठा लेटा तो तीरा सुक तेरी शांती आनंद वस्ती बेप्रवाही तुझको आपने भीतर से मिल जादी गस्तूरी कुंडल बसे तेरा भीतर है वहाँ थोड़ी आँख भीतर रखना बाहर की आँख में तेश घंटे रहना एक घंटा भीतर की आँख में रहना हम तुम्हें गारंटी देता है तुम कभी मनोरोगी हिर्देरोगी नहीं हो सकता है कभी भी मनोरोगी नहीं हो सकते, कभी स्ट्रेस तुम्हें शिकार नहीं बना सकता, गर honestly, sincerely, एक गंडा छोड़ के जूठी मन माया को, फजोल की सोच को, यहीं बेड़र बेड़र सोच आपनी विल पावर को मेजोर कर ला ना, इतना समय है तो थोड़ा सा इस को देखने में लग, देखना एक मात्र जीवन है, देखना तेरा सुभाव है, जागे जागे देखना, केवल देखना करकर के मुआ है तु आप तर तुने देखा अभी ना है अब थोड़ा करना एक तरव रकर के नॉन डूर होकर के अकरता होकर के अपने भीतर की और जागे जागे देख तेरा मालिक स्वयाम तेरे पे कितना कुर्बान होने को आतुर है कितना तत्पर है वो आपनी ग्रेस बरसाने में थोड़ा उसके राहों पर परतिक्षा रत होकर के लिए थोड़ा इंतजार के पलों में आ बहुत मुदिद भाव में जागे जागे भीतर की रहा पर उतर यह भीतर की रहा तुझे तेरी मंजिल तेरी ultimate goal तक जाती है मंजिल भीतर है बाहर की दुनिया में बाहर की दॉड़ में मौत ही मौत हाथ लगती है माइड मौत तक पहुचा रहा है meditation तुझको master तक पहुचा ती है छोड़ के जूठी यो ही कालपनेक ने छोड़ के जूठी मन माया को ध्यान करो स्वयमातम का ध्यान धरो भगवान का दोड़ के मने की बंधन लेलो एक साहारा सदगुर दीव का तुझे कर दें वो भव से पार तुझे ले चलें वो मन के पार शरण गुर देव की आजारी अचोड के सभी सहारी शरण गुर देव की आजारी मलके के सहारों में नहीं रायना है मालिक के सहारे में जिया कर दो कि टो है कि रुझे कर दो आना कर दो कि आम । कर दो कर दो शरण अपनी मास्तर की आजारी